सरकारी जॉब को लेकर सबसे बड़ी अपडेट जारी किया गया है आ गया एक लाग से अधिक जॉब के लिए अवेधन करें सभी स्टूडेंस जितने भी स्टूडेंस इस वीडियो को देख रहे हैं सरकारी योजना का फाइदा लीजिए तुरंत दोस्तों सेलरी यहाँ पर आपको थमनेल पर देखने को मिल रहा है ठीक है अब यहाँ पर चलिए श्टार करते हैं आपको इस वीडियो के माधियम से बताया जाएगा कि कैसे आनलाइन अवेधन करना है इस जॉब के लिए और क्या-क्या मान्यत्ता रहेगी यानि पूरी फूल प्रोसेसिंग डिटेल कि इसका ओफिसियल वेबसाइट जो है लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा ठीक है आप क्लिक करके असानी से इसके लिए आवेधन कर सकते है पर आवेधन करना कैसे है रजिस्टर कैसे होना है इस वीडियो में यह जानकारी जान लीजिए तो यह चैनल आवेधन कर सकते हैं जिसके लिए आपको कोई भाग दोड करने की जर्रत नहीं होगी जिसकी पूरी जनकारी इस वीडियो के माध्यम से बताई गई है तो देखिए सीधा लिंक आपको इस तरह मिलेगा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ इस तरह का रोजगारी की मार झेल रहे हैं और रोजगार प्रावत करना चाहते हैं तो आप असानी से इस पोडल पर अपना आनलेन रेजिस्टेशन कर सकते हैं जिसकी पूरी आनलेन प्रक्रिया कुछ इस परकार बताई गई है तो जोब पोडल गौर्मेंट आफ इंडिया दिखे सबसे पहले इसकी अधिकारी की वेबसाइड पर जाना होगा ठीक है अधिकारी की वेबसाइड पर जैसे क्लिक करोगे इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने पहले ही बताया था कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया ठीक है आप क्लिक करोगे तो आप इस तरह का कुछ होंपेज देखने को मिलेगा, ठीक है, उसके बाद होंपेज पर आपको register का tab मिलेगा, जिसमें आपको candidate का विकलब मिलेगा, जिस पर आपको click करना होगा, click करने के बाद आपके सामने इसका registration form खुलेगा, और अंत में आपको submit के विकलब पर क्लिक करना होगा, login ID और password प्राप्त कर लेना होगा, आप जैसे register करोगे form, submit पर क्लिक करोगे, आपको जो है एक login, आपको ID और password मिलेगा जो आपके mobile नंबर और Gmail ID पर send कर दिया जाएगा, उस login ID, password को क्या करना है, पूरी detail में समझ लीजिए अब second step, direct apply for job, आप सभी वाओं के द्वारा इस portal पर सफलता पुर्वाक आपना registration करने के बाद, आप homepage पर आना होगा, homepage पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए, आप लोगों को बताना चाहूंगा, सभी students, apprenticeship का option मिलेगा, कुछ इस परकार का, ठीक है, यहाँ पर देख लिजे, ठीक है, इस विकलप पर आपको क्लिक करना होगा, जिस पर आपको क्लिक कर दिना, क्लिक करने के बाद, आपके सामने latest job की एक पूरी list खुल जाएगी, जो कुछ इस परकार का होगा, अब इस पर क्या करना है, आपको ध्यान से सुनिए, आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी अपलाई, यहाँ पर आप लोगों को बता देना चाहता हूं, पूरी information के साथ आप वीडियो को पूरा end तक देखिएगा, ठीक है, अब आप लोगों को क्या करना है, अब आपको अपनी योगता के अनुसार इच्छित नोकरी के विकलप पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आपके सामने उस नोकरी की पूरी जानकारी आजाएगी, उसके बाद केवल अपलाई पर क्लिक करने के बाद आवेदन कर सकते हैं, ठीक है, अंत प्रकार, अंत इस प्रकार आप सभी इच्छिवा, असानी से इस पोटल की मदद से रोजगार धेरो नोकर के लिए केवल ही मिंटों में आवेदन करके इसमें अपना केरियर जो है बना सकते हैं ठीक है आप करियर बनाने के बाद आप सभी वेरोजगार वहाओं को रोजगार के सुनेरे आवसर प्राप्त हो इसके लिए हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यहीं तक जानकारी समाब् बहुत जल तब तक के लिए टेक केर गुडबाए जाहन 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 बंदे मात्रम